देखिए बदलते डेमोग्राफी मेरे लिए मैं असाम से आया हूँ यह मेरे लिए बहुत बड़ा मुद्दा है किसलिए मैं असाम में बेंगल में हर दिन मेरा असाम में मुस्लिम पोपुलेशन 40% हो सुखा है 1951 में 12% आज असाम में मुस्लिम पोपुलेशन 40% हम जीला की जीला खो सुखा हूँ तो मेरे लिए यह बुड़ा पोलिटिकल नहीं है मेरे लिए यह जीना और मरने का मुद्दा है इसलिए मैंने उसका साधी हर दिन संघर्ष करता हूँ देखिए महुदी में हमारा हिंदू समास का एक छोता दिमान था कि हमारा राम नवमी का जो फ्लैग है इसको आप लोग गाव आने का इजाज़त दीजिए और अगर पास बैक्ती को भी आप इजाज़त देते हैं हम लोग खूज है लेकिन हिंदू समास को ओ इजाज़त नहीं मिला लेकिन बाकी लोगों को महरम का जुलूस निकालने का भी इजाज़त मिल गिया है ठीक है आज आपका सरकार है आप जो कर रहा है अगली बार जब जारखान में बीजेपी का सरकार होगा हम लोग सब जाके राम नभमी का जुलूस निकालूंगा उइद दा पार्मीशन अब दा लोग देखिए हमारे जब मैं जारखान में आते हूँ जुरूर सिक्रोटी का खर्षा तो थुरा बहुत तो होता ही है जारखान सरकार का आसाम कर्मिन ने निनन लिया है जो भी खरसा होगा आसाम कर्मिन रिइंबर्स कर देगा किसलिए मेरा सिकूर्टी का जिम्मेदारी आसाम कर्मिन का ही उठाना है इसलिए में जहां भी जाओ जनों जैसे आज राहूल गांधी घुमत है देज़भर राजनिटी के लिए तो राहुल गांधी का खर्षा कुन उठाता है आप जे एमेम को पूशिए जब हैमन शुरेंजी सी एम नहीं था बीच में दस दिन उनका जो सिकरोती था ओ कुन उठाया खर्षा तो ऐसा अगर अबास्त भी कोई प्रस्ण करता है तो उनका क्या उत्तर है अब बटाईए अज प्रियंका गांधी देश में घुमता है उनका पीसे सिकरोती जाते हैं उनका खर्षा कुन उठाता है आप ऐसे बोल रहे हैं कि हम तो दूसरा देखिए हम तो इहां मेहमान का नाते आया हूं तो मेरा यह जिम्मेदारी बनता है में मेहमान को क्यों कास दो नरिंद्र मोदी सरकार को की जूट का आवाड आसाम के मुखमंत्री को दिया जाए वो राज दिन सिर्फ लोगों को बाटने का काम करते हैं जूट पहलाने का काम का 1951 में की जंगंडा के मुताबिक करीब 25% पॉपूलेशन मुसल्मानों की आबादी आस सामने थी 2011 के जंगंडा के मुताबिक 34.22% मुसल्मानों की आबादी आस सामने थी ये क्यों पढ़ी इसके पीछे जो असलियत है वो नहीं बयान गया हूए कि उन्निस सो क्यावन के आधार पर जो उस वक्त का आसाम इखटा था यानि कि उसमें से चार राज्य और बन गए तो जो मुस्लिम पॉपुलेशन उसके तवाजुन में वो बढ़ती भी दिखाई थी